Well Munawar फ़िलहाल काफ़ी ज़्यादा बिजी हो चुके हैं। सैटरडे को दो back to back stand up show, Sunday को एक बहुत बड़ा शो जो काफ़ी बड़ा हिट रहा है और अब आने वाले दिनों में रवाना होने वाले हैं केप टाउन के लिए, जहां पे वो पार्टिसिपेट करने वाले हैं खतरों के खिलाड़ी सीजन 12 में। लेकिन आखिर ऐसा क्या कुछ हो गया है जिसके चलते उनके दोस्त यानी Samay ने खुद ही उनकी पोल खोल दी है। नाजिला नहीं बल्कि Anjali से बात कर रहे थे Munawar। आखिर कौन कह रहा है, किस बेसिस पे, चलिए जानने की कोशिश करते हैं इस वीडियो में क्या है सच, क्या है झूठ। आप देख रहे हैं Fifafooz, मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त वेदांगी करने का। आपको बता दें कि सैटरडे का उनका शो जो है वो रैप अप रैप अप होने के बाद Munawar जो है फ़ोन पे पाए गए, जहाँ पे एक उनके दोस्त थे, वीडियो निकाल रहे थे और क्या था कि क्या Munawar हमेशा बिजी, जब देखो बिजी बिजी बिजी, सब हमेशा फ़ोन पे। तो Munawar कहता मैं काम कर रहा हूँ, तो वो बोलते हाँ हाँ काम कर रहा है, ऑलवेज बिजी ऑलवेज बिजी। उसके बाद हैबिट के जो स्टेज पे उनके दोस्त Samay खड़े थे, उन्होंने कहा कि हाँ बेटा अब तू यही कर ले, Anjali से फ़ोन पे बात करे। तो Anjali का नाम उन्होंने लिया, Anjali का जिक्र किया कि Anjali के साथ फ़ोन पे है। और ये बात जो है एक Munawar और Anjali के जो फ़ैन पेज है, मुंजली का एक फ़ैन पेज है, उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पे ये वीडियो अपलोड किया है और फिलहाल ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है, जहाँ पे खुद Samay कह रहे हैं कि Munawar जो है फ़ोन पर Anjali से बात कर रहे हैं, जिसके बाद जो है सदाकत उसकी उनकी तरफ पॉइंट आउट करते हैं और उन्हें रोकने की कोशिश करते हैं। अब जहाँ तक हम देख सकते हैं कि ऑफ कोर्स एक फ्रेंड एक फ्रेंड के ऊपर मजाक उड़ाता है, आ, वो सारी चीज़ें बोलता है या you know जानबूझ के उसे तंग करता है, तो शायद Munawar Anjali से नहीं किसी और से बात कर रहे थे, लेकिन आ, जो दोस्त होते हैं कभी-कभी चिढ़ाने लग जाते हैं, तो Munawar को Anjali के नाम से बस मस्ती मस्ती में चिढ़ा रहे होंगे। जिसके बाद उस फ़ैन पेज पे खुद Munawar गए। Munawar ने उस फ़ैन पेज पे उस वीडियो के नीचे कमेंट किया है ऑलवेज बबी करके, यानी उन्होंने बताया कि किसी और से नहीं, मैं सिर्फ और सिर्फ बबी से बात कर रहा हूँ and always it is going to be Babi, यानी कि नाजिला होगी ना कि Anjali। और इसके ऊपर कई सारे लोगों ने रिएक्ट किया है, कई लोगों ने कहा that's amazing, आप नाजिला के साथ हो, खुश हो, एंड इवन Anjali भी आकाश के साथ खुश है, उन लोगों को खुश रहना देना चाहिए, इन लोगों को भी खुश रहने देना चाहिए और लोगों ने बीच बीच में आके टांग नहीं उड़ानी चाहिए, अब मुंजरे का शिप बंद कर दो। तो कोई आ, कहने लगा कि क्यों Munawar इस तरीके से निब्बा निब्बी की तरह बात कर रहे हैं, एकदम कंप्लीट निब्बा बन चुके हैं वो, और जब देखो अभी अभी इतना कौन सी इनसिक्योरिटी आ गई है उनमें। तो कोई जो है आ, उनके साइड से बात कर रहा है, कोई उनके खिलाफ बात कर रहा है, लेकिन उनके बारे में कई सारी बातें हो रही है। और जहाँ तक मैं देख पाई हूँ वीडियो, मुझे लग रहा है कि जिस तरीके से Samay का एक्सप्रेशन था, it was looking like कि शायद वो मजाक उड़ा रहे थे, जस्ट टांग खिंचाई कर रहे थे अपनी दोस्त की। डजेंट नेसेसरी मीन वो Anjali से बात करते, और अगर Anjali से बात की भी तो प्रॉब्लम क्या है, दोनों दोस्त है तो क्या दोस्त एक दूसरे से बात नहीं कर सकते? एनीवेज, आपका क्या है take, do let me know in the comments. I see you guys soon.